नमस्कार, आज हम फिर बची हुई रोटियों से एक और नई डिश आपके साने लेके आए हैं, जिसका नाम है रोटी उक्मा, जे हां, उक्मा आपने रवे का खाया है, इस बार हम रोटी से बनाएंगे, अगें वी विल नीट बची हुई रोटियां, जो हमारे रात के समय या कड़ी पत्ता लिया है, थोड़े से प्रश्ट, ग्राउनर्स लिये हैं, एक नेंपू है और धनिया है, तो सबसे पहले हमने रोटी को चूर करना है, उसका हम मिक्सर ग्राइंडर का इस्तमाल करेंगे, जिसमें इसके पाउडर या फाइन ग्राइंडर्स बना लेंगे, चर मेरे पास रफ़ी छे रोटिया है, इस तरह से इसे टुकडे करके पिर आप मिक्सर में डाल दीचे, इस तरह से हमने इसे मिक्सर में ग्राइंड करके चूर कर लिया है, थोड़े थोड़े रोटी के टुकडे आप देख सकते हैं, हमने रखे हैं, तबिल Jest लिक नाईस फी हम इसका उत्मा बनाएंगे चलिए अब हम गैस की और पड़ते हैं हमने रफ्ली वान एड़ा हॉप स्वेंग स्पून तेल डेल दिया है फ्लेम को थोड़ा बढ़ा रही हो तेल हमारा गरम होने को है इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे खुड़ दल यह सब बकार के लिए है उसी के साथ हम ले लेंगे थोड़ा सा राई और साथ में जीरा यह वान फोट या हाव टीस्पून ले सकते हैं मेजरमेंट एक्जैक्री हमें जरूत नहीं है परकास हर खर में अपना एक अंदाजा होता है हमें कितनी जीरों की जरूत परती है वान फोट मैंने हिंग भी ड में डालने जा रहे हूं मिर्ची काड़ी तबता और त्याट थोड़ा सा हम पिंक कर लेंगे और थिर बाकी हम हमारे मसाले दालेंगे आप देखेंगे कलर चेंच हो गया है अब इसमें हमारे बेसिक मसाले डालेंगे आप स्टार्ट विद रेक चिली पाउडर आप स्कूम हल्दी वान पोड करन मसाला वन टी स्कूम अच्छेते लिक्स कर लीचे अब इसी के साथ नमक स्वाधन उसार होगा आगल दी आड़िंग वन टी स्कूम मिक्स कर लीचे खोड़ा स्लो रखेगा ग्लास तो अब इसी में हम हमारी जो रोटियां है जिसे हमने चूर किया हुआ है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इसमें हम जो नट्स हमें रखे थे ये तीं से चार चमज हैं ज्यादा पसंद है तो और ले सकते हैं और आप हम डालेंगे नीम्बू आप नीम्बू की जगा आम चूरन पाउडर भी इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप टमैटो प्यूरी का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें आपके पास चॉइस है अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए अब इसे थोड़ा सॉप्ट करने के लिए कूपमा काफी सॉप्ट होता है तो हम इस पर थोड़े से पानी के छीटे डालेंगे पानी डारेक्ली नहीं डालना है आप इसे हम रफ्री एक दो मिनिट के लिए ढख देंगे ताकि ये अपने ही इस स्टीम में और जो पानी हमने थोड़ा सा डाला है उसमें अच्छे से कुख हो जाए और सॉप्ट हो जाए चेक करेंगे जीना काफी अच्छा है अगर आपको ऐसा लगे कि नहीं और थोड़े पानी की जरूत है तो आप दो तिन चीटे और मार सकते हैं इस पर मैं इसे इसी स्टेज पर छोड़ रही हूँ इस अलमोस्ट डन इसे हम गानिश कर रहे हैं कोरियाइंडर से नीचे हमारा रोटी उखमा तयार है गैस पन कर रही हूँ इसे एक मिनिट के लिए इसे अपने ही स्टीम में रखेंगे आप देखें यह बहुत अच्छे से तयार हो गया है इसे हम सर्फ करतेंगे वैसे साउथ में इसका एक और नाम है जिसे कहते हैं रोट्टिलो पोनी रोट्टिलो यानिके रोटी और पोनी यानिके वगार तो यू कन कॉल इट रोट्टिलो पोनी और इसे आप सॉस ले ले आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया बना है इसे मैं ग्रीन चट्नी के साथ सुल करना चाहाँगी ऐसे सेट चॉइस आप जैसे पसंद करें वैसे ले सकते हैं दीचे हमारा रोटी उखमा या रोट्टिलो पोनी तयार है उमेद करते हूँ आप इसे लाइक करेंगे एक नई चीज है बचे की रोटियों से आप इसे जरूर सब्सक्राइब भी कीचेगा थैंक्यू सो मच्छ